विद्धार्ती की जीवन में भी दो प्रकार के उत्वरे रखोते हैं 2008 की परिक्षा में अंतिम रूप से चायनीत नहीं होने पर मुझे किसे ने कहा कि तू तो केवी की नोकरी से संतोश कर ले यारेस बनना तेरे बसकी बात नहीं है तो एक दूसरे मित्र ने कहा कि गिरको कर रे कंथडा हिरण कशो घी खाए आख चरे और पून भगे घोड़ा शिवागो जाए कि हिम्मत कर हुंकार भर हिरण कौन सा घी खाता है लेकिन घोड़ों से आगे जाता है एक था उत्प्रेरण और दूसरा था दूश्प्रेरण दूश्प्रेरण ना स्वेयम करे ना दूसरों के दूश्प्रेरण का शिकार हो अपने मुकाम अपने उसूल खुद तै करे और हर बार लोगों की अभेक्षाववर पर खड़ा उतरने की कोशिश ना करे एक बार रात के समय एक दुकानदार बंद करने ही वाला था कि ये कुट्टा उसके पास में आया कुट्टे के मुँ में थेली थी और उसमें कुछ समान की लिस्ट थी दुकानदार में थेले ली उसमें समान डाला बाकी पैसे डाले और सामने रख दी कुट्टे ने थेले मूँ में उठाई और चल दिया दुकानदार से रहा नहीं गया वा आश्चर ये चकीत होकर कुट्टे के पीछे पीछे गया ये जानने के लिए कि इतने समझदार कुट्टे का मालिक कौन है कुट्टा कुछ देर बस स्टॉप पर खड़ा रहा बस आई उसमें चड़ गया कंड़क्टर पास आते ही उसने गर्दन आगे कुछ पैसे और घर का पता था कंड़क्टर ने उसे टिकर दे दी बाकी पैसे बेल्ट में वापस रख दिये जो ही अपना स्टॉप नजदीक आया कुट्टा बस में आगे की तरफ आ गया और पूछ हिला कर इशारा किया बस रुखने पर कुट्टा उतर गया और आगे चल दिया दुकांदार भी उसके पीछे पीछे चला कुट्टे ने अपने पेर से दो तिन बार दरवाजा खट-कटाया मालिक बाहर निकल कर आया और उसने लाठी से कुट्टे की पिटाई की आप सूच रहे होंगे कि क्यों मालिक भी सूच रहा था उसने पूछा इसका कारण तो मालिक ने कहा बत्तमीज ने सारी नींद खराब कर दी चा भी लेके नहीं जा सकता था घदा कहेंगा मित्रों जीवन की सच्चाई भी यही है लोगों की आप से अपेक्षाओ का कोई अंत नहीं है जरा से आप चुगे कि आपने बुराइया निगाल देंगे और बिचली सारी अच्छाईयों को भूल जाएंगे इसलिए आप तो बस अपना कर्तब भी कर्म करें आगे बहुत सी कठिनाईया है माजी तेरी कष्टी के तलबदार बहुत है मा जी तेरी कष्टी के तलबदार बहुत है इस पार कुछ मगर उस पार बहुत है जिस शहर में खोली है तूने सीशे की दुकान उस शहर में पत्थर के खरिदार बहुत है लेकिन अगर आपने इश्चे कर लिया है कि आपको इस कठिन रहा पर चलना है अगर आपने सोच लिया है कि अब जलेपी की तरह इसमें उलज ही गए है तो फिर क्यों न चाशनी में डूब कर जिन्दगी का मजा लिया जा मेरे कहने का मतलब इतना ही है कि अपनी महनत को सफलता के मुकाम तक पहुँचाईए अपना संबल खुद बनिए अपनी तारीफ खुद करिए बुराई करने के लिए तो पूरा जमाना बैठा है जिन लोगों की नजरों में बुरे हैं आप कह दे उने कि मैं नित्रदान कर सकते हैं अपने आस्पास के परीबेश में केवल उन्हीं तत्व को प्रभिष्ट होने की अनूमती देज़ जो स्कारात्मक हो विचारात्मक हो बोधात्मक हो सही दिशा देने वाले हो अन्यता आपके मस्तिश्क में क्रोध इरशा और द्वेश के रासाइनिक दुश्प्रभाव दिखने लगेंगे जो आपकी सोने की ठाली में पीतल की मेक जैसे अशोबनी ये लगेंगे तो अन्यत्य जाएंगे